मैं डाक्टर संदीप पांडे, एसोसियेट प्रोफेसर गुजरात इंस्टिटिट आप डिजास्टर मैनेजमेंट आप सब दर्शक मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूँ आज का चर्चा और विचार का विशह है मल्टी हजार अर्ली वार्निंग सिस्टम इन गुजरात मित्रों हम लगातार इन चीजों को देख रहे हैं कि अलग अलग भगोलिक परिस्थितियों में अलग अलग प्रकृति की प्रतिक्रियाओं के रूप में भारी बारिश, सूखा, तेज हवाएं या फिर हीट वेव ये लगातार इसका एक्स्पोजर होता जा रहा है इसका दुस्परिडाम हम लगातार महसूस कर रहे हैं और उससे जान माल की छटी लगातार हो रही है इसके परिप्रिक्ष में आज चर्चा का विशय मल्टी हजार अर्ली वार्निंग सिस्टम लिया गया है इसके तहट हम चर्चा करेंगे कि अर्ली वार्निंग सिस्टम और मल्टी हजार अर्ली वार्निंग सिस्टम ये दोनों में किस तरह के प्रोच अपलाई किये जाते हैं और कैसे हम मल्टी हजार अर्ली वार्निंग सिस्टम से चीजों को घटा सकते हैं अपने जान माल की सुरच्छा कर सकते हैं और अपने सकते हैं इसकी चर्चा के लिए हमारे पास दो एक्सपर्ट हैं एक है श्री संजय जोसी साहब जो की गुजरात इंस्टिटीट आफ डिजास्टर मेनेजमेंट के डिरेक्टर श्री है और श्री अतुल सक्सेना साहब जो की कमांडेंट रहे हैं इंडियन कोष्ट गार्ड में जिनका एक लंबा एक्सपरियेंस रहा है इंप्लिमेंटेशन में और उसके अंदर जो कमियां आती हैं या जो प्रॉब्लम्स आती इंप्लिमेंटेशन में संजय जोसी साहब रिविन्य डिपार्टमेंट से रहे हैं इनको बहुत गहरा अनुभव है इन चीजों के इंप्ल पहले भी की है इरली वार्निंग के तीन इंटरनेशनल क्ंफरंस हुए उस में से 2006 में कोंफरंस हुआ था उस में एक चेक्लिष्ट fit final की गई उस चेक्लिष्ट में ये किए गया कि four steps of early वार्लिंग न्बर वन यह बात होती है कि पहले हम जोखम को identify कर सकते हैं पहली बात कि आप जोखम को identify करें इसका मतलब कि risk को identify करें identify हो गया फिर उसकी intensity को उसके extent को हम क्या करेंगे पहले assess करेंगे कि कितना बड़ा जोखम है कितनी area में होने वाला है कितने लोग affected होंगे, कितने नुक्सान माल की होगी, कितने पसुधन का नुक्सान होगा, इन सब बातों का आकलन करते हैं, इसको बोलते हैं assessment of the risk. नंबर दो बात होती है, monitoring की, monitoring में यह होता है, कि हम क्या करते हैं, इस जोख हम को continuous, real time में हम देखते रहते हैं, कि स्थिति क्या है और किधर जा रहा है, तीसरी बात होती है, response capability की, जो कि हमने अभी model से परेंडी बताया, जो कि revenue department से, संजे जोशी शाहब हैं, जो कि model से परेंडी बतायेंगे, government कैसे respond करती, अभी हमारे state में, वायू का एक बहुत ही भीशन संभावना था, जो कि प्रकृति द्वारा नहीं आया, फिर भी कुछ जोखम था, जो कि बहुत ही बढ़ियां से handle करके, उसको nullify किया गया, उसका एक early warning को हम multi 1000 कब कहेंगे, तब कहेंगे, जब सारे ही 1000 के जोखम को, हम assist कर लें कि अगर 1000 के होने से, 2000 के होने सो, या 3000 के होने सो, एक साथ में, कितना geographical area, कितने लोग, कितने धन की छती हो सकती है, तो इस approach को हम multi 1000 early warning system बोलेंगे, इसके परिप्रिक्ष में, हम चाहेंगे, कि इसक पहले हमारे दर्शक बिंदू ये जाने कि जोखम होता क्या है, आपत्ती बेवस्थापन की बेवस्थाएं, उसके principles, उसके terminologies, वो क्या-क्या होते हैं, हम आगरह करेंगे, स्री संजे जोसी सहाब से, कि इस पर प्रकाश डालें, इस पर चर्चा करें, और हमारे दर्शक बं दिजास्टर मैनेजमेंट, तो दिजास्टर मैनेजमेंट एने गुजराती मां अपने आपत्ती ब्यवस्थापन कहिए छिए, आप लोकों जानता हाशो के जे जूना लोकों छे हमेशा वाद करता के बाई, जे ते वकते अंजार मां भुकम पावे लो, एना पछी 2001 मां कच इंगलीश मां भुज मां भहेंकर भुकम पावे लो, ओगनीसो अठाणू नवाणू मां कंडला अने ओरिस्था मां बहु मोटव वावा जोड़ा आवे जेने इंगलीश मां साइकलोन कहे छे, बीजू के छिल्ला किटलाक वर्षो थी, गुजरात ने बहुज दुशकालनो सामनो सदभाग्ये नथी करवो पड़ेो, परंतु साथे साथे एवा किटलाए वर्ष गया छे के त्यारे गुजरात ना किटलाक जिल्लाओ मां मोटा पूर और भारे वर्षाद ना कारणे उभी थती आपत तिनो सामनो करवानों आवे ओ छे, तो आ बधू शाना कारणे थ आई छे, अने गुजरात ना इतियास ने जो ये, के आपत तियो काया काया प्रकार नी अने क्यारे क्यारे आवी छे, तो एमा महद अंशे, कुदरती कारणों जेने कहिये छे, के जेने अपने हैजार इंगलिश मां कहे छे, तो एवा काया काया प्रकार ना हैजार मां मतलब के जे नुक्सान करीश के एवा कया कया तत्वों छे इवी कई-कई घटनाओ छे तो सौधी पहला अपने त्या भुकम्प कारण के आपनों कच्छनों आखो जिल्लों भुकम्पने उजेसे अती तिवरता वाला भुकम्पनी शक्यता धरावतों प्रदेश छे यह ना पची जामनगर थी लई ले कच्छने अडीने आवेना जे जिल्लाओ छे एमना कच्छ तरफ ना जे भाग छे ए बदा भाग नो एक आखो पट्टों जो बनावी ये तो जामनगर छे देव भुमी द्वारका छे दो जामनगर छे उत्तर राजकोड छे उत्तर मोर्भी चे त्यां थी आगल जेए तो सुर्विंद्र नगर नों केटलोग भाग चे साथे साथे पाटन जिल्लो अने बन्यास कठा जिल्ला नों केटलोग भाग आ सौथी तिवुरग गणी शकाय इटले के जोन फाइव मां आवतो प्रदेश चे तो आ भुकम्पनी वाद थाई आख जे मिलकत नों नुकसान थेलू जमीन उबढ़ खाबर थेगेली ते कच्छमा थाई परन्तु कच्छनी साथे साथे जा मैं जणाव्या ए विस्तारों मां पण मकानों नुकसान थेलू अने ए समय गुजरात मां लगभग अढ़ी लाख जितला मकानों संपून जमीन दोस थ ते 10 लाख जितला मकानों अन्शत तुटेला तो आ प्रकारे भुकम्पनी शक्यता गुजरात मां चे बीजो चे आपनों लगभग 600 माईल जितलो लांबो दरिया किनारों चे आ दरिया किनारा उपर अर्भी समुद्र अथवा दक्षिन महासागर मां जारे पन कोई प्रेश चरमा थी वावा जोड़ू जो बने इटले केने साइकलोन के जे तो ए साइकलोन पची क्यारे उत्तर तरफ गती करे त्यारे गुजरात ना कितला खिस्साओं मां ए साइकलोन आवी शके जे इटले कि दरिया कांठानों विस्तार होई इटले साइकलोन नी भीती वालों विस भावनगर, अम्रेली, जुनागर, गीर सोमनाथ, साथे साथे पोरबंदर, जामनगर और देव भुमी द्वार का आविस्तारों और पछी कच्छ तो आज दरिया कानारा जिल्लाओ छे ए बधा वावा जोड़ा थी नी शक्यता धरावता जिल्लाओ गणी शकाई ये प्रकारे त्रीजो महत्वनों, जे त्रीजी महत्वनी मानव जान हानी अन्य प्रापर्टी ने लगे मिलकत ने नुक्सान करी शके अत्वा खेती ने नुक्सान करी शके परियावरण ने नुक्सान करी शके तेवी तेवो त्रीजो जे अपड़ो आपती छे ते छे पूर जारे जारे पूर किटला प्रकारे आवी शक्के छे कि जारे जारे भारे वर्साद थाई त्यारे पूर नी स्थिती सर जाई साथे साथे जारे नदियों ना उपर वासमा भारे वर्साद होई उदाहरन तरीके जारे मर्द्य पदेश मा खुबज वर्साद होई अने कदाश नर्वदा जिल्ला अथवा भरूची जिल्ला मा वर्साद नो होई पन तेम छता पन उपर वासमा थायला वर्साद ने कारणे आ जिल्लाओं मा नदी द्वारा पूर आवी शके छे तो एक आप्रकारन हमना जे जे ताजेतर मा वडोद्रा, सूरत, नवसारी औने वलसाड अचार शहरों मा जे वर्साद पड़ेओ अथवा एमा आवती नदियो मा जे भारे पानी आवेया औने साथे साथे ये शहरों मा पन वर्साद पड़ेओ आ भारे वर्साद ना कारणे प पूर्णी स्तिती सरजावानी शक्यताव वाला विस्तारों कया चाए तो जो आपने दक्षिन्द थी सरू करिये तो वलसार जिल्लों छे तो वलसार जिल्ला मां जे नदियो अर्भी समुद्र ने मले चे यो दमन गंगा चे उपर आवी तो अंबीका चे पुर्णा नदी चे नवसारी मा एना थी उपर आविये तो सूरत खाते तापी नदी छे एना थी उपर आविये तो नर्मदा नदी छे जे नर्मदा अने भरुत जिल्ला मा थी वहे छे एना थी उपर आविये तो वडोद्रा मा विश्वामित्री नदी छे वडोद्रा थी सहज उत्तर तरफ आव वह छे वात्रग छे हाथ मती । इनाती ऊपर आवीये तो साबर oni शाबर काठा अने महिसाना जिल्ला मा के जान थी साबरουμεती बनेना की बोडर उपरती पसार थाई चे जो तिया वर्साद आवयो होए के नवायो होए परंतु जो दक्षिन राजस्तान मा वर्साद आवयो होए के जान्थी साबर मती उद्भवे चे तो तिया थी अधड़क पाणी लईने आवे तो पूर्णी सिती सर जाए तो आ पूर्णी स्थिती छे एक खंबातना अखात मा वोठा अगल मले छे त्यां सुधी कोई पन जग्याए गामडव मा आ पूर्णी स्थिती पैदा करी शके छे तो एज रिते हमना जैरे माउंट आभू मा बेजार पंदर मा अने बेजार सत्तर मा दियोदर थराद अने थरा राधनपूर सातलपूर अने अपाटन ना किटला गिल्लाओ मा बनास नदी रूपें नदी अने एक रेल नदी छे आ नदियो मा आवेला पूर्णा कारणी तो आ रही पूर्णी गुजरात नी स्थी ती एउ नदी के सवराष्ट्र मा अने बीजी जिग्याई वर्साद नथी परंतू त्यां सामान्य तह गुजरात ना आ हिस्सा करता ओछो वर्साद पड़े छे परंतू बुदकाल मा एवापन किस्साद है आचे के अत्यांत भारे वर्साद ना काराणी पूर्णाववानी परिस्थितियों सर्जाई छे 2019 मा जो याद होई तो सोमनात मा विरावल तालुका मा मालिया मियाना मालिया हाटीना अने जामनगर ना राजब मां पांसो एमेम करता एकद दिवसमा वदू वर्साद थे लो अने पूर्णी स्थिति सर्जावे ली त्यां फूर्ण पैकेट ने अने अधारे बदी सेवाओ पूर्बंदर नो जे धेड़ विस्तार छे ते विस्तार मा एनी एक आखी भोगोलिक परिस्ति अलग छे एडले किटला एक 14 किलोमीटर नो विस्तार जो भारे वर्साद एक वख़त आवी जाए तो सतत चौमा साथ दर्म्यान एक आख्खो विस्तार नी गामों जे छे धे पाणी थी भरेलो रहे चे अने लोको फक्त ने फक्त पाणी माँ थी ट्रेक्टर ना अधारे एक गाम थी विजागाम जाये तेवी परिस्तिती सर जाये चे तो आराई पूर्ण इस्तिती तो भुकंप वावा जोडू अने पूर्ण आघ त्रोण मूटी थाई और अवे जारे जारे आपनो तेवा अधोगी की करोन थाईओ छे मूटी मूटी कमपणीओ थाई छे जामनगर्मा रीफाइंडरी थाई चे आई पी सी एल ओuzu सी नाकी वाव था चे मूटी मूटी केमिकल फेक्टरियों थाई छे तो आवी जै फेक पूरा GIDC एना थी उपर आविये तो आननी GIDC एना थी उपर आविये तो अमदावाद माँ वटवा नरोडा आ बधा जे विस्तारों छे ते अने हवे सानंद नो विस्तार आ बधा अत्यंत भारे उद्योगों वाला विस्तारों छे अत्यंत गीचता थी बदी इंदस्ट्री जावे ली छे आविस्तारों मां जहारे पन कोई पना कस्मात थाई त्यारे इंडस्ट्रियल हैजार जेने कहे छे त्यारे आगपन लागे इमां गेस लिकेज पन थाई शके अने मैसाना अने जहां जे आ आईयोसी अने जे तेल कंपणियों छे बीपी सीयल ने एमना जे ओईल दिपो छे त्या अगल आ प्रकार नी धुर्गटना सरजाई शके छे तो महदन से गुजरात मा आ प्रकार नी छे हवे जारे आपने अरली वर्निंग नी वाद करिये छे त्यारे अरली वर्निंग नी आपने वाद करिये के केवा केवा प्रकार नी चेत्तवनी क्यारे मलती ह ये पहला आपड़े समझी लईए कि आपती व्यवस्तापन शना माटे आवशक चे कि काया लोकों ने सौथी वधारे जोखम चे तो आपती नुझे जोखम चे जने इंगलिश माँ डिजास्टर रिस्क कह चे एउ न थी के पूर विस्तार मां रहता तमाम लोकों ने तेना थी नुक्सान धाई जो तमे पूर्णा विस्तार मां रहता हो अने तमारा जे तमे उपरना माले रहता हो अत्वा तमे एवा मकान मां रहो चो के जे उंचाईना स्थान उपर बनावा मां आवेलू चे अने अत्वा तमे पलीन्थेटली उंची लिधेली चे अत्वा तमे बेज बेजमेंट मां मकान नती बनावियू औने बेजमेंट मां खाली राकियू चे तो एवाल जे लोकों छे एमने पूर्णा काराणे जोखम संभवी शके नहीं तो आपत तिनू जोखम शना काराणे वदे चे जो ओचू पूरावे तो न थाई वदारे पूरावे तो थाई तो एना ती केटला नजीक चो जो तमें दरिया किनारे बिलकुल रहता हो तो स्वाभावी कृतेज तमने ए जोखम नू एक्सपोजर एटले के ए जोखम साथे तमारू सीधू खुला पणू एक दम नजीक चे तो एना काराणे तमने कोईपन व्यक्तिने आपत तिनू जोखम साथे साथे ए जोखम सहन करवानी व्यक्तिनी ताकात केटली चे जे कुटुमबो दरिया किनारे जूपड़ पटी मा अने सामान्य वजन वगरना छत धरावता हो तो एवा जोपड़ा जेवा अत्वास लैंड रूफ वड़ा मकानों मा जे लोकों रहता हो तो एवा लोकों जोखम सहन करवा मा ते वह आ समर्थ चे तो एवा आ समर्थ योणा कारणे एमने नुक्षाननी शक्केता वदी शक्ये चे जे लोकों पूर विस्तारमां रह चे पाका मकानों मा रह चे अने साथे साथे ए लोकों उन्चày होला जो विस्तार वो मा रहता हो तो एमनी ग्वाइबाषायenne तो एवाइबाषायने फ़कनली वाखनाशानी, फ़कनली वखनाशायी का सामान नी छत वाला मकानों बनावया चें एमने भुकम्प आवे मकान पड़े पर तेम चताई जान हानी नी चिंता रहती न थी एवापन मकानों चे भूजमा के जे आटलो मुटो भुकम्प आवे हो चता ए भुकम्प मकानों सुरक्षित रहा तो एनू कारण शू तो भुकम्प नी शक्यताना ने ध्यानमा राखी और मकानों इटला मजबूत बनावया यह प्रकार ना सिमेन कॉंक्रेट यह प्रकार नो लोखंड और यह डिजाइन प्रमाणे वापरवा मां आवियू जेना कारणे तेमने आ भुकम्प ने कारणे आड़ असर थाई नही और ते वो बची शक्या एजरी ते पूर विस्तार अने साइकलोन विस्तार मां मानस पोतानिक शमता वधारी ने पौन सुरक्षित रही शके छे विनाशक घटना में तमने वाद करी के हैजाड कोने केवाई तो आब अधी विनाशक घटनाओ नी आपड़े एना जारे कारणों नी चर्चा करी तेरे भुकंप, पूर, वावा जोडू, आग नी घटनाओ, अध्योगिक अकस्मातों नी घटनाओ, ए बधी अपना माते छे, हवे में तमने वाद करी, खुला पाणू, कि जो तमें दरिया किनारे रहता होई, अने सुनामी अथवा साइकलोन वावा जोड भुकंप नी तमने वाद करू, तो भुकंप कया कारणों सर थाई छे, तो भुकंप जमीन मां अपने अलग-अलग प्रकारनी प्लेट्स छे, ए जे प्लेट्स खरी, ए प्लेट्स सत्तत एक बिजा तरफ अथवा एक बिरा थी, विरुद्धनी दिशा मां मूवमेंट करती ह जारे आवी प्लेट्स एक बिजा साथे संघर्ष पुन, एक दम संघर्ष पुन नजीक आवे छे, त्यारे एमनी वच्चे विस्पोट थाई छे, और आ विस्पोट्स भुकंप नी घटना नियाकार आपे छे, जेना काराने जमीन, आखी जमीन द्रुस्ती होई, ती प्रक प्रकार ना घणा मोटा नुक्षानों थता होई छे, आपने त्या डिजास्टर शब्द बहुजवप रहे छे, आपने डिजास्टर नी व्याख्या समझी लेए कि डिजास्टर कोने के वाई, डिजास्टर मा एऊ न थी कि कोईपन मानस न मरे, तो ए घटना ने नुक्षानों आवे, तो सवधी पहला तो डिजास्टर नी व्याख्या मा एऊ उचे के कोईपन प्रकार नी कुदरती लागती, अथवा मानव सरजीत घटना, के जेमा व्यापक नुक्सान थाई, व्यापक इटले, घणू बदू मोटू नुक्सान थाई, के जेमा कया कया प्रकार नुक्सान थाई, तो सवधी पहला तो तेमा जो मानव जीवन अथवा पशुवो बहु मोटी संख्या मा मर्या होई, एव उप्रांत संभवत हो, घणी मोटी संख्या मा माल मिलकत नुक्सान थाई होई, एव उप्रांत एगरिकल्चर, यले के खेती ने अने परिय गणू मोटू जो नुकसान थयू होई तो एवी घटना अनि एगटना के जेमा स्थानिक संसाधनों मतलब के एमा स्थानिक संसाधनों स्थानिक जे मदद चे स्थानिक लोकों चे ए पोतानी मदद जाते न करी शके एवी स्थिती सरजाय अनि एहमने भारती मदद बोलावी प पूर इटला माटे डिजास्टर केवा माँ आवेलू 2000 माँ अमदावाद माँ आवेलू जुलाई मैना माँ आवेलू भेंकर पूर अमदावाद शहर माँ के जे माँ S.J. हाईवे तोडवो पड़े हो तो तो ए बदू पूर आ बदी विनाशक घटनाओ इटला माटे के माँ थी मदद नी जरूर पड़ी थी आमा किटली जग्याए एर फोर्स थी विमानों बोलावा पड़े आता कोस्गार्ड अथवा एंडी आरेफ S.D.R.F एना जेवी जे पानी मा नवकाओ लईने लोकों ने रिस्क्यू करी शके एवी एजनसीज ने बोलावा माँ आवी हती त तो अब दी इतला माटे के एव दा डिजास्टर ना समय जे स्थानिक संसादनों हता स्थानिक कचेरियो हती एव ओते मदद करी शके इतली पूर्नक्शमता मां नो हती। अपिए उख घ्रान के से अउंने परियान और करें ब्रुपर्टर में जोजाऊं अपिस सोफ्या ही शाल्य स्स stories जो इसेटेन कई सकार 참 developers आँख शाल्या का बीस आइटीक सोफहरां स्लाइड्स चे पची अन्य प्रकार ना अन्य प्रकार नी केटली हीम प्रपाच चे बरफ नी मोटो वर्साच चे कि जे आपने त्या थतो न थी इटले आपने मुख्यत वे आ चार बाबतों उपर वधारे चर्चा करी शू अने अवे आमा सरकारी सिस्टम के विरते काम करे चे एह हूँ आपने समझाविश तो सौथी पहला पूर आवे तो आपने कौन जान कर शे आ तमाम बाबतों माटे आपनी गांदी नगर खाते नो जे राज्यनों कंट्रोल रूम चे एने S.E.O.C. के चे स्टेट इमर्जंसी ओपर सेंटर एने वर्षो थी स्टेट कंट्रोल रूम कहता आता त्यां होट्लाइन्स आवे ली छे दर एक जिल्ला साथे सीधी जोडे ली छे के जे वो तमें फोन उपाड़ो अने सामे एक डायल करया वगर सीधो फोन वागे अने त्याना अधिकारी उपाड़ी शके अब आ कं लुका खाते खास करेने चोमा सामा तो 24 कल्लाग चालता होई छे आठाड कल्लाग नी त्रोन शिफ्ट मां सीनियर कक्षाना अधिकारी मामलत दार डेपिटी कलेक्टर कक्षाना अधिकारी आमा मुकुवामा आवता होई छे ये लोको आ कंट्रोल रूम संबालता होई छे आ कंट्रोल रूम मा पूर्णी औने भारे वर्साद नी स्थिती जारे पन बनवानी होई त्यारे आई एमडी भारती हवामान खातू जेनी कचेरी एरपोर्ट खाते छे ते एमने जान करे अने बहुत ताकिदना संजोगों दिवसमा बे वार सामने संजोगों मा ए बुलेटीन मोकलता होई छे पर जो ताकिदना संजोगों होई बहुत भारे वर्साद नी शक्केता होई तो दर बैबे कल्ला के एमनू बुलेटिन मोकलता होई चे रेडियो परती प्रसारित करता होई चे अने एमनी जे वेबसाइड चे आई एमडबाद आई एमड़ी गुजरात एना उपर थी एलोको आ बुलेटिन प्रसारित करता होई चे अने संभवित अना कारणे जेते विस्ता वर्धारे वर्षाद पड़वानों होई ते विस्तारों ना कलेक्टर्ज पोतानी रीते आ माटे ना जरूरी एडवांस मा पगला लेता होई छे राज्य सरकार ने जारे आ बुलेटिन मले ते जे जिल्लाओ भारे वर्षाद नी असर हिटला आववाना होई तेमने फैक्स द्वारा इमेल द्वारा अने फोध द्वारा आ त्रोने त्रोन अने हवे तो वाट्सप नो पन सुवीदा उबी थाई छे एटले वाट्सप नी ते जेते जिल्ला ना कलेक्टर्स अने सिन्योर अधिकारियों ने आ मेसेज मुकलवा मा आवे छे के बही आगामी 24 कल लाक मा 48 कल लाक मा 32 कल लाक मा तमारे त्या मध्यम अथवा भारे वर्षाद आवानी शक्केत आ छे ए माटे तके दारीना पगला लेवा हवे आना माटे अपने वल्नरेबिल्टी जे वाद करिये ची असमर्त धारों के वडोद्रा मा समाचार आवेया तो वडोद्रा ना मुनिसिपल कमिश्णर रथवा कलेक्टर शू कर से तो तेवो पोता ना नदी विस्तार ना जिटला पन लोकों रहे चे ते विस्तारों मा लोकों ने जान कर शे के भाई तमे सलामत सलो पर खसी जाओ हवे आ कया कया गामों नें कया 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 लोकों ने जान कर वी तेवो पहले थीज डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान मा लखेलू होई चे कारण के हवे अत्यंत आधुनिक सेवा ओ बाइसेक जेवी संस्ताओना सेट इमने आवी जतो होई चे इटले ए पहला सव थी जान करे तालुकाओ मा मामलत दारों ने जान करवा मा आवे अने मामलत दारों जेते गामना सरपंचरी अने तलहटियों ने जान करता होई चे इटले अगर विस्तारों होई खेती ना बहु मुटा विस्तारों होई तो गाम भुकम्प नी आपने आगोत्री जानकारी थाए एडवांस नोटीस मले एवी हजू सुधी कोई जग्याए रिसर्च अपर चारी रहूँ छे पन हजू ये स्थिती न थी यले भुकम्प एक एवी आपती छे के जहां आपने एडवांस अरली वार्निंग मलती न थी परन्तु अपने एटली चोकस खबर चे के कया विस्तारों मा भुकम्प आवानी शक्यताओ रहली चे तो इवा विस्तारों मा मकानों पहले थी ये प्रकारे बनावी शकाए के जे थी लोकों नी ओच्छमा ओची जान हानी थाए तो रही वात आ पूर्नी वात हवे पूर्नी वात के धारों के चलो वर्साद न होई तो आएमडी आपने केवानू न थी के वह आ विस्तारों मा पड़े धारों के मध्यप देश अने महराष्ट्र मा जारे बहुज वर्साद पड़े अने अत्वा राजस्तान मा पड़े त आपी पन अपना बद्यपदेश अने उत्तर महारास्ट्रमा थी आवे चे तो आ विस्तारों निकी विर्ते जान था है तो आवा संजोगों मा जे आपनू सेंट्रल वाटर कमीशन छे सेंट्रल वाटर कमीशन छे सी डबलीउसी जे आ तमाम आतर राज्य नदियों मा ना आतना तमाम डेम मा केटलू पानी वदे छे केटलू छड़वा मा आवियू छे इटले कदा तमे चापा मा क्यारे क्यू सेक सब्दव सांबडता हाशो मतलब के आ ए मापनो पानीना मापनो जथो दर्शावतू माप छे के जेना कारणे रन ओफ इटले के पानी नो वहान केटलू जड़पी पानी आवशे केटलू आवशे औने पछी जे जिल्लाओ मा थी आ नदी वहे छे जिल्लाओना कया-कया गामों मा एने कया-कया खेतरोंनी स्थिती मा आ वर्सादनू पानी बाहर निकल शे और पूरनू पानी बाहर निकल शे अने जेते जग्याई नुकस जान करशे तेनी early warning आपने मलती होई छे तो आ एमनो CWC नो पन regular report आवतो होई छे तो एना आधारे जेते जिल्लाओ मा जान थती होई छे केटलिकवारे उपन बने के भारे वर्साद ना कारणे पन पूरावे और साथे साथे नदीनू पन पूरावे तो आप बनने ने मिलाप करीने आना अकड़ाओ काड़ी और जेते जोखम धरावता विस्तारों ने अगावती जान करवा मा आवे छे जारे अगावती जान करवा नी होई त्यारे पुलिस डिपाटमेंट अपनु होब गाज- रेवन्यू डिपाटमेंट ग्रामपंचायथ नू तंत्रों आ तमाम तंत्रों एक साथे इवा लोकोंने इवेक्योट करवा माटे लागि जायचिए इवेक्योट एले शलांतर तो जैरे बनावी अरली वार्णिंग आवे त्यारे 16 तर थाई प्रात्मीक शालाओं मा गामडाओं मा रहेली कॉमुनिटी हॉल मा ग्रामबंचायत कचेरियो मा कोई मंदीरो मा कोई मस्जीदो मा कोई जैन देरा सरोर मा जैं अगल रहवानी व्यवस्दा होई शकेजें एवा तमाम विस्तारों के जमने 8 स्थानों के वाई चे अवा सलामत आस्थानों के ज現 सब्सक्राइप कि जे गाम्मा पूर आवे पन इवे जग्याए पूर ना आवे तेवी जग्या ओए आ लोकोंने सलामत सले खशेडवामा आवता होई चे जारे पन पूर मा कोई लोक आवे सरकारी तंतरों काम के विर्थे करे चे एहूं तमने चली पांच मिनिट मा बतावी दैश सरकारी तंत इने गणकारी ना होई अने बोताना विस्तारों मा ते खशया ना होई ना आवावी लोकों जारे फसाए त्यारे एर फोर्स, NDRF, SDRF आलोकोंनी मदती आलोकोंने बच्चावामा आवे चे औने त्यार बात तेमने मेडिकल सुविधा पुरिपाडवामा आवे चे मेडिकल खोराक, दवाओ, कपड़ा अने रहवानी आवी रिते सासरे सुनमा रहवानी विवस्ता पुरी पड़वामा आवे चे जारे पूर उतरी जाए अथवा आपत तीनू जोखम टली जाए त्यारे तो बदा पुत-पताना घरे जाए चे जारे ते ओ घरे जाए तो जिमना घर पड़ी गया चे तेमने तेनू तांत्रिक निरिक्षण करी अने एंजीनियर सर्वे करी अने मकान सहाय आपता होई चे अने साथे साथे एमनी गरवखरी जो डुबी होई अने पलडी गई होई तो एमने गरवखरी सहाय मले चे जे लुकना मृत्यू थाया चे तेमने वत्त सब्सक्राइब数 सब्सक्राइब बहुँ महत्पनों भाग चे अनि ए रिते बहुज मोटी संख्यामा मकानों तैयार करी सरकारे करेला नियमों प्रमाने इतली सहाई करी लोकों पोताना निरिक्षण हेटल अत्वा पोते जाते बांदे एई प्रकारे सरकार सहाई करती होई चे तो आरही सरकारी व्यवस्ता पर राज्यकक्षारे बैठकों थाई अनि आ बैठकों मां तमाम सरकारी डिपार्टमेंट एमां सरकारी डिपार्टमेंट आवे एमां एर फोर्स आवी जाए एमां नेवी आवी जाए एमां आर्मी आवी जाए एमां कोस्गाड आवी जाए एमां विवीद सरकारी डिपार्ट प्रिपेड ने शरू थाई ते चाले छेके नहीं तेनी चकासनी चोमासू आउताना बे महीना पहला थाई जाई त्यार बाद कोईपन ड्राइवर नी जग्या खाली होई अपरेट करना रा मशिन जानी अधीकारियों जे स्ट्रेटेजिक जग्या बेठा होई ये तमाम ने कोईने रजा मले नहीं अने ये माटे रजा माटे प्रतिबंद थाई जाई अने तमाम लोकों नी जग्याओ भरेली चेके नहीं ने समय जरूर पड़े तेरे लोकों मले चेके नहीं ते प्रिकार नी चकासनी थाई जाई साथे साथे सरकार जे विस्तारों सामान्य रितेव डूब मा जता होई पानी पूर विस्तार ना होई त्यां अगल ये उपन बने के क्यारेक सरकार पहुंची नशके समय सर्तों इवा लोकों ने एडवांस मा एक महिनानू एडले के कुल बे महिनानू राशन एक साथे सरकार आपी दे जे थी केमना घरमा पूर्तो जथो होई तो जारे बाकी ना जिल्ला थी जारे कटोफ तई जवानों समय आवे त्यारे एमने अनाज वगर टलवूलू ना पड़े तो आ प्रकार नी वेवस्ताओं सरकार करती होई छे जारे जे नदियो छे पानी ना वेंड छे एमा कोई प्रकार ना दबानों थाया होई ज़ारी जाखरा तूटिया होई तो एवा ज़ारी जाखरा ने पंसरकार ना तरपती ताकिद करवा मां आवे छे के एप्रिल ने में महीना मां तुमां कामगिरी पूरी थाई जबी जोई है साधे साथे कंट्रोल रूम ना टेलीाफोंस चे तो आप रदी प्रकारी व्यवस्ता सरकार करती होई चे तो में तम ने खास करी ने कया कया आपत्यों आवे चे इमा कया प्रकार ना नुक्सानों थाई शके इमा केविर्टे अगोतरी जान थती होई चे कौने कोने केविर्टे जान थती होई चे सरकार केविर्टे काम करती होई चेने प्रिपेडनेस के विड़ते था थी और चने रीकंस्ट्रक्शन सुदी के विड़ते थे तमाम प्रकार निमेदमने माही दी आपी दमश्कार धन्यवाद संजे साथ आपने बहुत ही मत पूर्ण और अनुभव पूर्ण जानकारी दी हमारे दर्शकों को बहुत ही अविभूत हूँ आपकी चीजों से जो कि आपने बहुत अच्छा अनुभव संजोया है इसको अर्ली वार्निंग के संबंद में एक बात कही जा सकती है कि एक लाइव सर्विलांस सिस्टम है जो कि सारी जोखम की सूचनाओं को पहले इकठा करता है उसको एनलिसिस करता है फिर उसके बाद उसकी मौनिटरिंग करता है मौनिटरिंग करने के बाद फिर क्या करता है उसके रिस्पाउंस की कपिबिलिटी को एसस करता है उसके बा परिप्रिक्षिये है इसका फाइदा क्या होता है फाइदा ये होता है कि हम तैयार हो जाते हैं कि ऐसी एक जो खम आने वाली है या संभव है इतने घंटे में इतने दिनों में ताकि हम अपने जानमाल के सुरच्छा को निश्चित कर सकें वहां से हट सकें या जो कुछ भी सर सरकार द्वारा निर्देश दिये जाते हैं उनका नागरिक पालन कर सकें इसके लिए जो कांफरेंश 2006 में हुआ था जो के कॉमन चेकलिस्ट बनाई गई थी इंटेरनेशनली जिसको एकसेप्ट किया गया उसमें ये काम बोला गया कि पेपल को भी अवेयर होना चाहिए उनको पता होना चाहिए कि सरकार किन किन मेकनिजम से किन किन तरीके से इन चीजों को इन सूचनाओं को फिल्टर करके और उनकी उप्यों की सूचना के रूप में उनको देती है ताकि वो अपने जानमाल की सुरच्छा और राश्टर के सतत विकास को निश्चित सुनिश्चित कर सकें इसी के योगदान में और इसी के कड़ी में मैं चाहूंगा सकसेना साब को जो कि अतुल सकतेना साब हैं जो कि कमांडेंट रहे हैं इन्होंने बहुत सारा implementation भी किया एफ फिल्ड में इनके बहुत गहरे अनुभाव रहे हैं अब मैं चाहूंगा आमंत्रित करना कि क्या-क्या तकलीफें होती हैं जब कभी हम disseminate करतें information को वो public जब उसको receive करती है नहीं receive करती हैं फिल्ड में जाते हैं तो क्या-क्या challenge जाते हैं उसकी ब्रिहद रूप रेखा एक प्रस्तुत करें ताकि दर्सक बंधूस से लाभानुवित हो सकें स्री सक्सेना साथ नमस्कार बहुत बहुत धन्यवाद हमको मंत्रित करने के लिए शुरुबात हम करेंगे इस विशे से कि हमारे पास हैं से अपदाए किस तरह की होती हैं अपदाएं दो तरह की होती है एक तो जो नैचुरल होती है और एक man-made होती है नैचुरल अपदा हुगक कन्वेंशन हुआ फ्रेमवर्ग हुआ 2005 और 2015 तक उन्होंने एक रूप रेखा बनाई और उस रूप रेखा मैं ये बताया गया और ये निश्चित किया गया कि अगर हम देश में और अंतराश्टिये लेविल पे जो नेश्रल अपदाएं हो रही हैं जैसे अभी जोशीजे ने बताया सैक्लोन आ सकता है सैक्लोन से और भी का बात हो सकती हैं डैमेजेज हो सकते हैं जो आपने घर बनाया है घर तूट गया बाड़ा गई अक्सेस पानी भर गया भुकमरी हो गई बीमारी हो गई ये अगर आप देखें तो केवल एक एक अबदा है आपका पानी बरसा जादा सैक्लोन आया जादा पानी बरस उसे आपका जो समान था वो अव्यस्तित हो गया बीमारी आ गई एपिडिमिक हो गई खाने को नहीं रहा भुकमरी आ गई इस तरहीं की अफिदाएं जो होती हैं वो काम कैसे कर सकें वो हम कब तभी कर सकते हैं हमने इसी कन्वेंशन में आया कि चार जो पैरेमिटर्स निकाले गहे उसने बताया गया डिटेंशन सबसे पहले आप जो अपिदा कहां डेवल अप हो रहे हैं काई से डेवल आप हो रही हैं और उसको खम मौनिटर करें वो कहां से कहां जाएगी उसका क्या रूप होगा कितनी रफतार होगी रास्ते में क्या-क्या नुक्सान कर सकती हैं और उससे सम्मंदित जो लोग हैं, उनको हम समय रहते दें, तो शायद वो उसके लिए सचेत हो सकें, अपनी सुरक्षा कर सकें, और सरकारी तंत्र जो है, जो अभी जोशी जी ने बताया, उसके अनुसार, अगर वो कारिकर हैं, तो उनका नुकसान कम से कम हो सकता है, और कभी कारणों से सही व्यक्ति तक नहीं पहुश पाती, या अपवार डवलप हो जाती है, लोगों ने एक बार भुकाम पाया, फिर आजकल वाटसब बहुत चलता है, उसमें लोगों ने बोल दिया, पांच बच के छब्बेस मिनट पे भुकाम पायेगा, तो जनाब कोई भी पहलती है, अफरा तफरी बंसती है, और लोग परशान होते हैं, तो कभी जो भी आपको सुवदा मिलनी चाहिए, उसमें आपको विखने पड़ता है, इन्फार्मेशन जो आती है, इन्फार्मेशन कहां से आ रही है, उसका सोत्र क्या है, वो अथंटिक है, या नहीं है, कि सोर्स से है, और उसके हिसाब से आपको अपना को काम करना चाहिए, इसी तरीके से विच कैरी अथार्टी, गौर्मेंट अथार्टी है कि नहीं उसमें, एक्टिवेशन ऑफ इमर्जेंसी, कब होगी, कैसे होगी, इस सब विशह में, जो कॉन्फेंस डबलप हुई, उसी ये निकल के आया, कि जो फूर कॉंपिनेंट्स हैं, ये नीड कॉर्डिनेशन इनका अपस में होना चाहिए, अगर इनमेंसे किसी भी एक एजनसी का कॉर्डिनेशन अपस में नहीं होगा, तो दूसरी एजनसी को एक वेक्यूम मिलेगा, और वो वेक्यूम होने कारण उसका जो उसमें पहले बहुत जादा नुकसान होता था, लेकिन अभी वो नुकसान की जो परसंटेज है, वो बहुत काम हो गई है, अभी रिसेंटली गुजरात में एक साइकलोन आया, आने वाला था, किसी कारण से हमने उसको पहले से ट्रैक कर लिया, और ट्रैक करने के बाद हमने लोगों को पहले से बताया, और बताते बताते हम उसमें सक्सास रहे कि ताकि लोगों को नुकसान नहीं हुआ, तो इसे ही क्या होता है कि आपको, we should have advisory group on multi hazard and early warning system. It comprises a leading expert from National Meteorological Organization and Hydrological Organization, disaster risk management agencies, regional agencies, international agencies, NGOs, stakeholders and private parties also. stakeholders जो हैं, वो बहुत जरूरी हैं आपके साथ, क्योंकि, for example, अगर आपको हम बताएं कि एक जगह है गुजरात में दहेज, दहेज में बहुत सारा तेल आता है, और वहाँ पे इतना development है, industrialization इतना जादा है, वहाँ पे एक कोजगार ने क्या किया है कि common तरीके से आपके पास resource management करना है, अगर आपने वहाँ पे तेल भरा और तेल भर करके कुछ रिसाव हुआ, तो जरूरी नहीं कि एक agency के पास सारा सारा समान हो, तो उसको combat करने के लिए, वहाँ पे mutual resources डवलप किये गए हैं, और उस mutual resources डवलप करके उस तेल को हम रोक सकते हैं, contain कर सकते हैं, और recover कर सकते हैं, ताकि समुदर में जादा से जादा नुकसान ना हो, ये एक आपकी joint management है, disaster का, जो की oil related है, इसी तरह का cycle जब आता है, तो हमारे पास information होती है, और हम अगर उसको timely pass करते हैं, मचवारों को, district authorities को, और ports को, ताकि वह समुदर में ना जाएं, और अगर किसी कारण से वो चली भी गए हैं, तो कोजगार्ड का एक joint और common number है, 1554, अगर आप उससे call करते हैं, तो कोजगार्ड आपको मदद वहां पे पहुंचाती है, और किसी भी तरीके से हम आपकी महां पे मदद कर सकते हैं, तो ये हुआ आपका information receive करना, और information सही जगे पे आना, और उसको हम ने आपको पास किया, लेकिन इसी के साथ अगर हम आपको educate करें, आपको हम educate करें, और educate करने के लिए हमको क्या चाहिए, सबसे पहले हमको multi हजार early warning system चाहिए, उसमें होता क्या है, कि पहले हमें ये देखना है कि क्या आप हजार से related जो threats हैं, उसको आप identify कर सकते हैं, अब व threats क्या क्या हैं, चेक आफ लिस्ट आपके पास होनी चाहिए, जैसे कि आपका है disease है, वो किस कितनी frequency पे आती है, अगर आप मैप देखें यहां पे, वेस्ट अरिबियन सी का, तो यहां पे जो चक्रवात हैं, वो मई जून और October November के मौसम में जाधा आते हैं, इस से जो तत्र अपना जो बंदोबस्त हैं, वो ठीक से रखें, तो आपका जो जान और माल का नुकसान है, वो बहुत कम हो सकता है, आर यू एक्सपोज तो वर्नेबल कैपसिटी और रिक्स एसल्स आपका उजगे का किया गया है, किने किया गया है, वाट इस रिस्क, आपको किसी पापद के कारण, है यहाँ पर, आपको किसी पापदा के कारण, वहाँ पर कितना नुकसान हो सकता है, इन सब को देखने के लिए, 2015 के बाद एक गोश्टी फिर होई, और उसको सेंड़ाई फ्रेमवर्क कहा गया, उस सेंड़ाई फ्रेमवर्क यह में इंटरनेशनल लेविल पर यह पर दो एड्रस एग्जिस्टिंग चैलेंजेज, वो चैलेंजेज क्या हैं, क्या घर वहाँ पर मजबूद बने हैं, क्या अगर घर बहुत तट्टे किनारे हैं, यह आपका जो जो जोन है, सिकूर्टी जोन उससे बाहर हैं कि नहीं है, अगर किसी करण से हैं तो क्या उनको किसी अपदा के समय निकाल सकते हैं कैने निकाल सकते हैं, कितनी जल्दी निकाल सकते हैं, और क्या स्विफधा दे सकते हैं, तो ऐसे करके हम जो फ्यूचर के लिए हम प्रपेयर हो सकते हैं, फोकस बाइ मॉनिटरियंग,。 अंडरस्टेंडिंग शेरिंग सच इन्फॉर्मेशन्स उन हो इट कैन वी क्रिएट इस्टेंथन मजबूतिक ऐसे सकते हैं डिजास्टर रिस्क गवर्नेंस एंड कॉर्डिनेशन अमंग ऑल दा रिसोर्स अजन्सी अब रिसोर्स अजन्सी इसमें अडिया रफ आ गई आपकी जो कि ट्रेंड अजन्सी है कोजगार्ड है नेवी है पुलिस है और आर्मी है इसके साथ साथ जो स्टेट लेविल के अजन्सियां है वो बहुत महत्पून काम करती है इट है इट है चिक लिस्ट टू इंक्रीज डिजास्टर रिस्क नॉलिज है कि नहीं आपके पास अब कहलाती है और जो हजार्ड है वो रिलेटेड है आप उसके बारे में जानते हैं कि नहीं आप उनके लिए एक्सपोज हुए है या नहीं हुए है आपको जो रोल और रिस्पॉंस्बिल्टी है स्टेक होल्डर्स का वो आइडिंटिफाई है कि नहीं है उधारन के तौर पे अगर साइक्लोन आता है या भूकाम पाता है तो हॉस्पिटर्स क्या उसके लिए एक्यूप है क्या वहां पे उस तरीगी के ट्रीट्मन करने के लिए ट्रॉमा सेंटर्स हैं क्या उनको इमेडियेटली जो वन जेरो एट के वेकिल्स है उतनी है वहां पे यह तो केवल आद हो गया तो उनका नुक्सान अपना हो गया तो उनके लिए हमने क्या सेफटी करी है रिस्क इंफॉर्मेशन जो हमको मिली है क्या उसको हमने tongs system में आई है या नहीं है इन सब को देखने के लिए हम उने ये जो प्राविजन बनाया है state government का भी जोशी जिन आपके बताया कि हम फरवरी में उसकी practice करते हैं लेकिन कोसगार्ड इसमें क्या करती है कोसगार्ड सतत आपको एक हमने मुहिम चलाया है कि हम हर कोसटल एरिया में जाते हैं हर महिने जाते हैं वहाँ पर उन लोगों को हम train करते हैं कि इन केस अगर आप समुदर में आपको कोई तकलीफ होती है तो आपको क्या करना चाहिए आप कोसगार्ड हो कैसे contact मिला सकते हैं और एक joint group बना करके आप sale करिए वहाँ पर आ करके हमको बताईए और इसी तरीके से हमने पूरे कोस की mapping भी करके रखी है ताकि किसी भी कारह से अगर कुछ हमें तकलीफ आपको होती है तो आप किसी भी सेंटर पर बता देंगे तो वह कोसगार्ड को information मिल जाएगी इसी तरीके से detection of and monitoring analysis forecasting of hazard and possible consequences आपने हजार जो है वो deduct कर लिया उसको monitor भी कर लिया उसको analyze भी कर लिया लेकिन उसकी जो forecasting है hazard related उसके possible consequences क्या हो सकते हैं इसके बारे में भी जानना और बताना बहुत जरूरी है multi hazard monitoring and forecasting services क्या क्या हैं फ़र एक मुझल आपके लिए टेली कास्टिंग है satellite navigators है, satellites है, bisects है आपका पसारण है, newspaper है, telephone है ये आपको समय समय पे इस विशह में बताते रहते हैं with a sound scientific and technological basis check-off list आपके पास check-off list होने चाहिए अगर पानी बरस रहा है तो आपको क्या करना है क्या वहाँ पे shelter home है shelter home में रहने के लिए क्या वेवस्था की गई है, ये सरकार करती है तो इसके बारे में आपको समय समय पे जानकारी भी दी जाती है और वहाँ पे जो district level का authority है, जो पंचाट level का authority है उनसे भी आप संपर्क रखेंगे तो आपको मौलूम होता रहेगा monitoring system place में है के नहीं, क्या हम जो information देते हैं वो सही लोगों तक पहुंसती है और पहुंसती है तो उसका क्या repercussion होता है क्या उन information को लोग उचे ध्यान देते हैं या केवल ऐसे उड़ा देते हैं अगर यह उचे ध्यान नहीं दिया तो हमारा सारा system जो है वो बेकार एक तरीके से हो गया are there forecasting warning place सही समय पर मिलती है के नहीं मिलती है तो इसका भी बड़ा असर परता है there are instrumental mechanism जो है वो in place है या नहीं है warning dimensions and communication warning dissemination and communication किसी भी information को जब तक first responder या affected person तक ना पहुँचाए जाए तो उसका कोई मतलब नहीं होता इसके लिए हम क्या करते हैं ensure people and communications उनको मिल ला है के नहीं मिल ला है सतत उसको ध्यान देना परता है हम लोग करते हैं government भी करती है gram पंचायत level पे करती है कि उनको ये information मिल ला ही है के नहीं और वो various तरीके से हम उनको बताते हैं for example जब आपके भुकम पाता है तो बताते हैं आपका सक्रवात आता है हवा तेज़ सलती है port पे cyclone signal warning signals लगा दिये जाते हैं तो ensure people and communities receive warning in advance of impeding hazard events and facilitating national and regional coordination and information exchanges are in place they are effective उनकी हम चेक्राइब क्या हो सकती है any organizational and decision making process in place or not and if it is in place are they operational इस ये operational जो है इसको continuously आपको चेक करना पड़ता है government भी चेक करती है for example अगर मैं आपको बताऊं Coast Guard and NDRF ये सतर तरीके से इस अपने operations को हमेशा करते रहते हैं ताकि जब ज़रूत पड़े तो वो हम सही तरीके से perform कर सकें और लोगों को इसमें involve करते हैं ताकि वो इसके बारे में जानकरी रखें और पूरी पूरी तरीके से उनको मदद मिल सकें NDR impact based early warning communicated effectively to prompt action by target group who are the target group target groups are the person those who are affected by any type of hazard whether it is a single hazard or a multiple hazard I told you earlier in case of cyclone cyclone is only the one hazard but it has a multiple implications strong winds damage to the property followed by the flood followed by the epidemic followed by the भुक्मरी और यह सब चीज़े जो हैं वो multiple hazards में आ जाती हैं इन multiple hazards के लिए क्या आप के पास वो सुवधाएं हैं बहुत कई बार देखा गया है कि multiple हजार किसी एक हजार के लिए नहीं होता भुक्म के बारे में अभी यही हजार लग जाते हैं आ जाते हैं क्योंकि महां भुक्म में भी अवी वस्ता हो जाती है आप बैठे बैठे आपका नुकसान हो गया आपका समान चला गया जब आपका मैंड में डिजास्टर होता है जो कि इंडस्ट्रल एरिया में बहुत होने के सम्भावना रहती है उसमें भी इसी तरह की अफरा तफरी होती है और कई जगे देखा गया है कि उसमें और नेश्टल डिजास्टर में बहुत सिमुलर्टी होती है आपको याद जब भुपाल में कारबाइड का कांड हुआ था, कितने लोग उसमें मर गए थे, लेकिन उसका जो जो कंटिजन्सी थी, वो कंटिजन्सी बहुत हद तक आपके भुकम की कंटिजन्सी से मिलती थी, तो ये कहना कि किवल एक हजार के लिए हमें तयार होना है, ये जरूरी नही हैं, हम को हमेशा तयार रहना चाहिए, हर हजार के लिए, मल्टिपल हजार के लिए, और मल्टिपल हजार का सबसे अच्छा का ये है, कि उसको सही तरीके से मौनिटर किया जाए, उसको डिड़ेट किया जाए, जितनी जल्दी से जल्दी हम डिड़ेट कर सकेंगे, उतनी ज अच्छा सेटब बना लें और जो कि है इनफोर्स खासों से गुजरात में उसका आसर उतना नहीं होगा जितना कि हम चाहते हैं क्योंकि ग्रास रूट लेविल पे अगर आदमी एजुकेटड है उसको मालूम है कि इस अपदा में हमें क्या करना चाहिए तो उसका जो परणाम हैं वो बहुत अच्छा होता है और ये सारी चीजें जो इनफोर्मेशन है वो कम्म्नुकेट किये गई हैं कितनी तेजी से समय रहते हैं अगर वो हमने टार्गेट ग्रूप को इनफोर्मेशन डेसिमिनेट कर दिया है तो उसके पास टाइम है अपने आपको सुविवस्थि प्रिपेडनेस एन रिस्पॉंस के फेविल्टी हम प्रिपेडनेस कैसे बना सकते हैं क्या कर सकते हैं प्रिपेडनेस एक दिन में नहीं बनती हैं प्रिपेडनेस के लिए आपको सतत कारिक करना पड़ता है उसके लिए सतत ट्रेनिंग करनी पड़ती है और उसके लिए एज पर रोद को समझते हैं, क्या उनके जो टास्क करते हैं, जै उनको काम करना है, किस मौके पे काम करना है, क्या उसकी गरिमा को समझ पाते हैं, it is essential for people to understand their task, क्या काम करना हो उनको, चाहे वो government हो, चाहे वो first responder हो, या task group हो, Respect National and Local Warning Services and how to react to the warning messages Warning messages को आप कितनी serious तरीके से लेते हैं ये आपकी preparedness और response capability पे depend करता है कि किस तहां से आपको information मिली है Education and preparedness program play a very key role जितना ज़ादा आप लोगों को educate करेंगे उतना ज़ादा आप उनको prepare करेंगे ये program भी उसी सेड़ी में एक कड़ी है हम आपको बताना चाहते हैं इस program के माद्गम से कि आपका रोल क्या है, agencies का रोल क्या है और उस दोरह आपको कितना तरीके से preparedness होना चाहिए और यही हमें देखना भी है क्योंकि ये बहुत important role play करते है Check-off list हमको बना के रखनी होती है Check-off list अगर हम बना के रखेंगे उसमें क्या क्या चीज होनी चाहिए और disaster preparedness measures including response plans developed and operational जो भी हमने disaster preparedness plans बनाए है और यह disaster preparedness plan not a closed document It is an open document Every disaster gives you some lesson, some teaching and it has to be analyzed backward An improved plan has to be implemented क्योंकि every disaster has a different nature There is different magnitude or at different occurrence What has happened in Bhuja is not essential Will happen in Kach Aapka Saurashtrami There may be different places and different magnitude So that's why I said that disaster preparedness is not a closed document It is an open document Always need to be assessed, rehearsed and implemented time and again So we have to check it Whether the disaster preparedness measures including response plans How the government has to respond to the particular disaster Which all agencies, their distance to reach to that place where the affected or target group is there How we can reach there Fastest means is the best If you cannot reach there How you can render the assistance to the target group So here the first responder, the local authority They are the first responder Are you educating them? Are you developing them? And is that system operational there? This has to be assessed on regular basis Are public awareness and response tested and evaluated? Public awareness is also very important Because whatever has happened If anything takes place Responders, you have first responders or government agency They take their time Because they are not there Public is there And in most of the cases You take for example any road accident That is also a type of It is a hazard For the public The person who has experienced that Local passerbys Local travelers They come to assistance They call the 108 ambulance And then the system takes place Takes over it And renders assistance The first responder And the public Awareness is very essential The public awareness Response To the tested And it should be evaluated On regular basis Public awareness And education campaigns Are conducted Once again And I will say This plan is also A public awareness And education campaign Campaign We are educating the system We are testing Whether the system is In place or not With this I will give you Few examples of Coast Guard Where we have Rescued people How we have rescued people Many times During the monsoon Or just before Breaking of monsoon Fishermen go to the sea To get the good catch Because after the onset of June Their fishing is Banned They are Banned The issue is The future of the fishers The future of the fishers और ग्रुप में जाते हैं तो किसी एके पास सादन होता है हमसे बात करने का 1554 पे वह हमें बात कर सकते हैं तो 1554 पे किसी भी कोजगार्ड के स्टेशन पे वो जाकर के उनको कनेक्ट मिल जाता है और कोजगार्ट की जो शिप हैं उस इन्फार्मेशन को लेकर वहां तक जाते हैं उनको जो रेंडर जो सर्विसेज देनी होती हैं वो सर्विसेज देते हैं अगर वो आपरेशनल हैं हो सकते हैं तो उनकी वहां मदद की जाती है अगर उनकी तरह के तकलीफ हो गई है तो कोज कोजगाड के और ये सुभधाएं किवल कोजगाड ही वहाँ पे आपको दे सकता है जो मचवारे हैं तो उस तरीके से हम उनकी वहाँ मदद करते हैं अगर वो उस वहाँ पे उनकी नाउट ठीक नहीं हो सकती बहुत तूट गई है तो उनको हम तो करके सुरक्षी जगह पर बे चले जाते हैं उनका वहाँ कोई देखने वाला नहीं होता यही तरीका है इसी तरीके से हमें कॉंटेट करते हैं हम उन जहाँजों को ट्रैक करते हैं और ट्रैक करके उनको फिर पकड़ते हैं और जो भी उचित काम होता है वो पुलिस के दौरा किया जाता है यह तो हो गई समुदर की बात इसी तरीके से हम जो जमीन पे हैं जमीन पे भी कोजगार्ड आपकी बंदत करती है और आपके सेवा के लिए तद पर रहती है यह इस तरीके का प्रोग्राम चलता रहता है हम लगातार जो कोस्टल एरिया हैं उनमें एजुकेट करते हैं और डिजास्टर से सम मंदित को समुद्र से समंदित सुरक्षा कैसे हो सकती है इंफॉर्मिशन कैसे मिलती है कहां कहां से मिल सकती है उन सब के लिए ट्रेनिंग और अभ्यास कराते रहते हैं आशा है हमारे द्वारा बताएगे चीजें आपको कुछ उप्योगी लगी होंगी धन्यवाद धन्यवाद स्पीकर्स हम आपको धन्यवाद ग्यापित करते हैं अब कुश्चन एयर का सेसन है जहां से भी जो सुरोता बंदु हमें सुन रहे हैं वो इन टेलिफोन लाइन्स पर कॉल कर सकते हैं और आप अपना सवाल डाइरेक्ट हमारे स्पीकर्स से पूछ सकते हैं अगर आपको किसी इस तरह की जानकारी चाहिए जो की अभी विद्विधा बनी हो कि भाई अगर ये सिच्वेशन है तो हमें क्या करना चाहिए या किस तरह की प्राश्ण जो पुछो हौए तो तमारा टीवी मोनीटर पर जे नंबर आवे चे टॉल फ्री नंबर ये न उपर फोन लगाड़ी आने तमे ए नंबरों उपर फोन लगाड़ी आने तमें पुछी शक्षो 나오ं तो कोईपन व्यक्ति समगर गुजरात मां थी गमेत यां थी जोता होई त्यां थी आप फोन नंबर लगाड़ी अने फोन करी शको चो अने प्रश्टन पुछी शको चो तमारों प्रश्टन अमारा सुधी पहुँचे ते दर्म्यान हुँँ आपने एपन जनाविदव के जेम राज्य सरकार जिल्ला कक्षाय तालुका कक्षाय डिजास्टर मनेज्मेंट प्लान जे बनता होई छे एम दरेक गाममा पन आप्रकार ना टास्क फोर्स इटले के मदद बचावनी टुकडियों बनी शक्ती होई छे इमा जे लोगों तरवया होई स्विमिंग जानता होई एम नी एक टुकडि बनती होई छे जे लोगों पाणी पिवान जमवानी व्यवस्ता सारी करता होई छे एम नी एक टुकडि बनती होई छे जे लोगों जाड ने रोड उपर थी कापी एने रोड साफ करी शक्के अथवा रोड में माटी नाखी एने टेंपररी ताथकालिक बनावी शक्के एम नी एक टीम होई छे, डॉक्टरों जे आवे अने डॉक्टर मेडिकल सुविधा जे लोको ताथकालिक पूरी पाड़ी शके, एवा लोको नी एक टीम बनती होई छे, अने ये जे प्रकारे भुजननी व्यवस्ता करी शके, ए प्रकार नी एक टीम बनती होई छे, कितलाक लोको थोड़ा घणा जे लखवा मा सारी रिते होई छे ते लोको जारे सर्वे टीमों आवे छे त्यारे तेमनी मदद मा पन एक टीम राखी शकाई छे आम अलग-अलग प्रकारनी टीमों ग्राम में कक्षा एपन वोलन्टियर्स के स्वैम सेवक कक्षाना जे लोको छे एमनी बनावी ने अपने काम करी शक्किया छे उँँ फरिती आपने विननती करी दव के तमारा मादी जे पन कोई लोको ने आजना विशय उपर कोई प्रकारनों प्रश्ण पुछो होई तो तमारी टीवी स्क्रीन उपर आवता नंबर उपर फोन करी अने आप प्रश्ण पुछ प्रश्ण चे नहीं बराबर तमने बहुत सरस्रीते जानकारी मली लागे छे जिसी तमारा तमाम प्रश्णों नूं समाधान थयू लागे छे तो वे डॉक्टर पांडे तो मैं धन्यवाद ग्यापिद करता हूँ सारे स्रोता बंधों का और स्पीकर्स का जिन्होंने अपना कीमती समय दिया और हमारे स्रोताओं को लाभानवित किया हमें आशा है कि ये सतत हमको इनका सहयोग मिलता रहेगा और इस तरह के कारेकरम हम ताकि परसारित कर सकें कि ये जादानश ये खाद्टानश इन दो परसारित का किव गभानश पारेकर्स के कारेकर्सी आटादाब रहे हमें आटादादा सकें और सकेंगा ये टूंगादाने मुल्यवादाध ये लगल्यवादादा जो ये लगे